हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं what is axis of reference, what is axis of symmetric, CG act plane figure पर कहाँ करता है और solid figure पर कहाँ करता है, Composite figure क्या होता है, flange क्या होता है एंड web क्या होता है। ये सब के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों ये सारा का सारा टॉपिक आपका सीजी चैप्टर में है, जो कि हम प्रीवियस वाले वीडियो में सीजी चैप्टर शुरुआत किए थे और प्रीवियस वाले जो भी लेक्चर था यानी लेक्चर नंबर तीस, उसमें हम लोग सीजी क्या होता है, सेंट्रॉइड क्या होता है, सेंटर ऑफ मास क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है, तो ये सब के बारे में दोस्तों हम लोग अच्छे से जान चुके थे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इतना सारा टॉपिक को कवर करते हैं, जो कि ये सेकंड पार्ट है आपका वीडियो का। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों को यह जानना है कि Axis of Reference क्या होता है। तो द सेंट्रॉइड और centre of gravity of the body is always calculated with reference to some assumed axis that at six is known as axis of reference. तो बेहद ही दोस्तों डिफिनेशन से बहुत ही तरह साफ तरह से आपको ये बताया जा रहा है। तो किसी भी बॉडी, मतलब कि दोस्तों किसी भी बॉडी का आपको अगर सेंट्रॉइड या सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालना है, मतलब कि कैलकुलेट करना है किसी भी बॉडी का आपका सीजी या सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैलकुलेट करना है, तो सबसे पहले आपको कोई ना कोई एक एक्सिस से रेफरेंस लेना पड़ता है। मतलब क्या करना पड़ता है, तो किसी न किसी एक एक्सिस से क्या लेना पड़ता है, तो रेफरेंस लेना पड़ता है। तो उसी रेफरेंस वाले एक्सिस को हम लोग क्या कहते हैं, Axis of Reference कहते हैं दोस्तों। तो आपको Axis of Reference तो समझ में आ ही गया होगा दोस्तों, तो मैं एक बार और अच्छे से क्लियर कर देता हूँ कि Axis of Reference कहने का यह मतलब है कि किसी न किसी बॉडी का अगर हमको सीजी फाइंड करना है, सेंट्रॉइड फाइंड करना है, तो उस उस बॉडी का सीजी फाइंड करने के लिए, उस बॉडी का सेंट्रॉइड फाइंड करने के लिए हमको किसी न किसी एक्सिस से रेफरेंस लेना पड़ता है। उसी रेफरेंस वाले एक्सिस को हम लोग क्या कहते हैं, Axis of Reference कहते हैं। अब सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है दोस्तों कि axis of reference of any figure is generally taken as lowest line of the figure and left line of the figure. तो दोस्तों जो Axis of Reference होता है, आप जो लेते हैं, जो रेफरेंस एक्सिस लेना आपको लेना पड़ता है सीजी फाइंड करने के लिए, वो तो आप जनरली लोएस्ट लाइन लेते हैं, मतलब कि लोएस्ट लाइन से आप लेते हैं, नहीं तो फिर आप लेफ्ट लाइन से लेते हैं। जैसा कि एक एग्जांपल समझाते हैं दोस्तों, जैसा कि मान लीजिए ये मेरा फिगर है, ये वाला, ये मेरा फिगर है, ठीक है दोस्तों, ये वाला मेरा।
इसका आपको सी जी निकालना है, मतलब कि ये जो पॉइंट है मेरा ये वाला, इसमें मेरा जी ऐड कर रहा है यहाँ पर मेरा। तो इसको मेरा दोस्तों यहाँ पर मैंने पता कैसे चलेगा कि यहीं पे एक्ट करेगा, तो हम क्या बोले थे कि आपको कोई ना कोई एक्सिस से रेफरेंस लेना पड़ता है। या तो आप एक्स एक्सिस से रेफरेंस लीजिए, या तो आप वाई एक्सिस से रेफरेंस लीजिए, या तो फिर आप दोनों एक्सिस से रेफरेंस लीजिए। तो दोस्तों इसमें हम दोनों एक्सिस से रेफरेंस लीजिए। देखिए यहाँ पर एक्स बार भी है, यहाँ पर वाई बार भी है, मतलब कि हम देखिए एक्स एक्सिस है, ये जो एक्स एक्सिस है इससे रेफरेंस लिए है मेरा ये वाला, और जो वाई एक्सिस है, वाई वाला मतलब कि खड़ा वाला जो एक्सिस है ये वाला, इसका रेफरेंस है मेरा ये वाला। तो यहाँ से हम रेफरेंस लिए ऐसे, यहाँ से हम रेफरेंस लिए ऐसे, तो मेरा यहाँ पर पॉइंट पर इंटरसेक्ट हुआ और यहाँ पर हम बता दिए सी जी। तो आप ही बताइए दोस्तों कि जो ये एक्स एक्सिस है ये क्या है, ये लोएस्ट लाइन है कि नहीं है? ज़रूर लोएस्ट ही लाइन है। और ये जो वाई है ये हम कहाँ से लिए है, लेफ्ट लाइन से लिए कि नहीं? हम यहाँ से थोड़ी ना रेफरेंस लिए हैं, या हम यहाँ से थोड़ी ना रेफरेंस लिए हैं, हम सबसे लेफ्ट लाइन से रेफरेंस लिए है और नीचे से देखा जाए तो बॉटम से रेफरेंस लिए है, that means lowest line से रेफरेंस लिए है। तो वही बोल रहा है दोस्तों कि अगर सी जी फाइंड करना है किसी भी फिगर का, तो हम जो रेफरेंस वाले एक्सिस लेते हैं वो तो, वो या तो लोएस्ट लाइन होना चाहिए और नहीं तो फिर लेफ्ट लाइन से आप लीजिए, ठीक ना दोस्तों। तो I hope दोस्तों आप लोगों को Axis of Reference अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब दोस्तों हम लोगों को पढ़ना है Axis of Symmetry. तो Axis of Symmetry क्या होता है दोस्तों? तो a straight line that divided an object into two equal halves so that each side is a mirror image is known as axis of symmetry. देखिए दोस्तों Axis of Symmetry कहने का बेसिकली यही मतलब है दोस्तों कि एक ऐसा लाइन, एक ऐसा स्ट्रेट लाइन या फिर एक ऐसा एक्सिस जो ऑब्जेक्ट को, जो किसी भी ऑब्जेक्ट को टू इक्वल पार्ट में क्या कर दे, तो डिवाइड कर दे, टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे, ऐसा एक स्ट्रेट लाइन, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, तो Axis of Symmetry कहते हैं, या फिर इसी को हम लोग क्या नाम से जानते हैं, तो सिमेट्रिक लाइन से भी नाम से जानते हैं दोस्तों। एक एग्जाम्पल देते हैं दोस्तों, मान लीजिए दोस्तों कि ये मेरा एक बॉडी था, ठीक है दोस्तों, ये मेरा एक बॉडी है, इसको हम ऐसे बीच बीच काट दिए, तो ये बॉडी था, इसको हम बीच बीच काट दिए, तो मेरा जितना पार्ट इधर है उतना पार्ट इधर भी है। मान लीजिए दोस्तों कि जितना पार्ट इधर है उतना पार्ट मेरा इधर भी है, तो ये जो लाइन है, ये लाइन को ही हम लोग कहते हैं Axis of Symmetry. आप इसे अगर लाइन मानना है तो लाइन मानिए, नहीं तो फिर एक्सिस मानना है तो आप एक्सिस भी मान सकते हैं। तो अगर लाइन मानिएगा तो फिर Axis of Symmetric लाइन ही हो जाएगा, अगर एक्सिस मानेगा तो सिमेट्रिक एक्सिस हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग को थर्ड वाला पॉइंट पढ़ते हैं। A body may be symmetric about horizontal axis और वर्टिकल एक्सिस और बोथ एक्सिस।
देखिए दोस्तों, या तो आप इस वाले फिगर को हॉरिजॉन्टली काट सकते हैं या तो आप इस वाले फिगर को वर्टिकली भी काट सकते हैं। That means अगर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, या तो हम इसको ऐसे काट सकते हैं या तो उसको हम ऐसे काट सकते हैं। That means क्या, या तो हम इसको हॉरिजॉन्टली काट सकते हैं या तो हम इसको वर्टिकली काट सकते हैं। हॉरिजॉन्टली करने का मतलब क्या दोस्तों, तो ये वाला ऐसे काटना को हॉरिजॉन्टली काटना कहते हैं, और वर्टिकली मतलब कि ऐसे स्ट्रेट वाला जो काटते हैं उसको हम वर्टिकली काटते हैं। तो चलिए दोस्तों, Axis of Symmetry भी आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम लोग पढ़ते हैं मोमेंट ऑफ एरिया क्या होता है। तो जो इससे प्रीवियस वाला जो भी लेक्चर था जिसमें हम फोर्स के बारे में बताए थे, तो उसमें हम मोमेंट ऑफ फोर्स के बारे में जिक्र किए थे, जिसमें मोमेंट ऑफ फोर्स के बारे में बताए थे कि मोमेंट ऑफ फोर्स अगर निकालना हो तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है। तो अगर मोमेंट ऑफ एरिया निकालना है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एरिया इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, बस यहाँ से यही होता है दोस्तों। तो चलिए डेफिनेशन भी एक बार पढ़ते हैं। The product of area and perpendicular distance of the point about which moment is required is known as moment of area. वही बात बोल रहा है दोस्तों कि अगर हमको आ, मतलब मोमेंट ऑफ एरिया अगर निकालना हो तो हमको प्रोडक्ट करना पड़ता है किसका, तो एरिया और परपेंडिकुलर डिस्टेंस का। तो हमको जिस पॉइंट पर मोमेंट चाहिए उस पॉइंट पर मेरा मोमेंट फाइंड हो जाता है। तो मोमेंट ऑफ एरिया तो बहुत ही छोटा सा टॉपिक था, आपको क्लियर हो ही गया होगा। तो अब हम बता बोले तो दोस्तों कि plane figure पर सीजी कहाँ पे एक्ट करता है, solid figure पर सीजी कहाँ पे एक्ट करता है, ये सब फाइंड करने का कोई फार्मूला होना चाहिए। तो बेशक है दोस्तों फार्मूला। तो पहले दोस्तों हम जानते हैं कि plane figure के लिए, तो plane figure में जनरली दोस्तों सात गो plane figure है, जिसमें पहला आपको है रेक्टेंगल। तो दोस्तों रेक्टेंगल पर सीजी कहाँ एक्ट करेगा, तो मान लीजिए दोस्तों ये मेरा एक रेक्टेंगल है, ये वाला, ठीक है दोस्तों, ये मेरा एक रेक्टेंगल है। तो इस रेक्टेंगल पर दोस्तों मेरा सीजी कहाँ पर एक्ट करेगा, बेशक यही बात है। तो आपको बोला गया है दोस्तों L by two from the left face, left face से दोस्तों क्या, तो एल बाई टू पे आपको जाना है। और बॉटम फेस से कहाँ जाना है, तो बॉटम फेस से आपको जाना है बी बाई टू पे। तो ये मेरा कौन है, ये मेरा लेफ्ट वाले फेस है, ये वाला। तो हमको लेफ्ट फेस से एल बाई टू की डिस्टेंस पे जाना है और बॉटम, बॉटम मतलब कि ये वाला नीचे वाला, तो नीचे वाला से हमको बी बाई टू के डिस्टेंस पे जाना है। और जहाँ पर इंटरसेक्ट करे, जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट होगा वही पॉइंट पर मेरा सी जी एक्ट करेगा। तो ये फार्मूला हो गया आपको रेक्टेंगल के लिए। दोस्तों ये सब आपको याद रखना पड़ेगा कि लेफ्ट फेस से कितना लेना है, बॉटम फेस से कितना लेना है। अगर कोई आपसे पूछे कि रेक्टेंगल में सीजी कहाँ पे एक्ट करता है, तो आपको बेशक यही बोलना है कि आपको लेफ्ट फेस से एल बाई टू पे जाना है और बॉटम फेस से बी बाई टू पे जाना है, तब आपको जहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा वहाँ पे आपको सीजी एक्ट करेगा। बेशक दोस्तों आपको यही बताना है किसी को।
तो रेक्टेंगल के लिए तो समझ गए दोस्तों, अब सर्कल के लिए समझते थे सर्कल पर सी जी कहाँ ऐड करेगा। तो बेशक दोस्तों सर्कल पे सी जी भी एक्ट करता है, तो सर्कल पे सी जी एक्ट जो भी एक्ट करेगा उसको निकालने का फार्मूला क्या है दोस्तों, तो बहुत ही सिंपल फार्मूला है दोस्तों कि आप सर्कल के किसी भी फेस से, मतलब ये मेरा सर्कल है, इसका किसी भी फेस, मतलब इधर वाले फेस से ले लीजिए, इधर फेस, इधर फेस, इधर फेस, मतलब किसी भी फेस से आप एक रेडियस ले लीजिए। मान लीजिए हम इधर के फेस से लिए तो यहाँ से फेस हम रेडियस ले लिए दोस्तों, ये अगर हम पूरा ले लेंगे तो ये मेरा डायमीटर हो जाएगा, तो आपको डी बाई टू करना पड़ेगा। और हम बेशक ही सिंपल से हम रेडियस ही ले लिए पहले, तो रेडियस ले लिए मैं आधा, और जिस वाले पॉइंट पर हम रेडियस ख़त्म होगा, मतलब ये वाला पॉइंट पर मेरा ख़त्म हुआ तो इसी पॉइंट पर मेरा क्या एक्ट करेगा, तो सी जी एक्ट करेगा। तो अब दोस्तों सर्कल हो गया। अब दोस्तों हम लोगों को सेमी सर्कल के बारे में जानना है। तो सेमी सर्कल हम बोल रहा है दोस्तों कि four R by three pi पर आपको सी जी एक्ट करेगा। किस फेस से, तो बॉटम फेस से। यह मेरा क्या था दोस्तों, ये मेरा सर्कल था। अब मेरा ये क्या है, तो ये मेरा एक सेमी सर्कल है, ये मेरा एक सेमी सर्कल है, ठीक है दोस्तों। तो इसको बॉटम वाले फेस से, मतलब ये वाला फेस से हमको कहाँ तक जाना है, four R by three pi पे जाना है, और जहाँ पे मिल जाएगा वहाँ पे हमको सी जी एक्ट कर देगा, मतलब सी जी वहाँ पर एक्ट करेगा। अब रह गया दोस्तों सर्कुलर सेक्टर। तो सर्कुलर सेक्टर जनरली दोस्तों इस तरह इस तरह का रहता है, यहाँ अपना ऐसा रहता है, ऐसा रहता है, और फिर इसको ऐसे रहता है, और यहाँ पर से मेरा ऐसे, मतलब कि ऐसे जनरली सर्कुलर सेक्टर ऐसे ही रहता है। तो बोल रहा है कि सेंटर से हमको two R by three point sine alpha into alpha पे आना है। तो देखिए दोस्तों ये मेरा सेंटर है, ये वाला मेरा क्या है, ये मेरा सेंटर है। तो सेंटर से हमको नीचे आना है, इस वाले डायरेक्शन में नीचे, और कहाँ तक आना है, तो टू आर बाई थ्री और साइन अल्फा इंटू अल्फा पे आना है। और जहाँ पे हमको वहाँ पे अगर हम आ जाते हैं तो वहीं पे मेरा क्या हो जाता है, तो सी जी एक्ट करता है, डैट मीन्स जी वहाँ पे एक्ट करता है। तो देखिए दोस्तों इसमें साफ साफ बनाया गया है कि ये मेरा क्या है दोस्तों, ये मेरा सेंटर है, और यहाँ से हमको कहाँ तक आना था, तो जी मतलब कि कहाँ तक आना था दोस्तों, तो two R by three point sine alpha into alpha पे आना था। तो यहाँ पर हम आ गए, तो यहीं पे मेरा जी एक्ट कर दिए, एक्ट करने लगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये अल्फ़ा क्या है दोस्तों, तो यहाँ पे अल्फ़ा क्या है, तो हाफ एंगल है, half angle at centre and alpha is a radian. अब दोस्तों ट्रायंगल का बात रह गया, तो ट्रायंगल में दोस्तों सी जी कहाँ पे एक्ट करता है, तो ट्रायंगल में दोस्तों C G generally H by three पर एक्ट करता है फ्रॉम द बॉटम फेस। मतलब कि मेरा दोस्तों ये ट्रायंगल है, तो इस ट्रायंगल का मेरा सी जी निकालना हो तो हम बॉटम फेस से एच बाई थ्री डिस्टेंस में जाएंगे, और जहाँ पर मेरा एच बाई थ्री आ जाएगा वहाँ पर मेरा सी जी एक्ट करेगा, ठीक है दोस्तों। और ये नोट पॉइंट में दोस्तों यह लिखा गया है कि मान लीजिए दोस्तों ये मेरा ट्रायंगल है, अब इसका वर्टेक्स मान लीजिए हम इसको ऐसे वर्टेक्सेस इसको जहाँ पर मिलता है, मतलब इसका वर्टेक्स यहाँ मिला, इसका वर्टेक्स यहाँ मिला, और जो बॉटम वाला वर्टेक्स है ये मेरा ऐसे मिल गया, ठीक है दोस्तों। तो ये जो पॉइंट बना दोस्तों बीच में जहाँ पे तीनों लाइन कटा है, इंटरसेक्ट हुआ है, उसी पॉइंट को हम लोग कहते हैं कि यहाँ पे सी जी एक्ट करेगा। या तो हम ऐसे ही फाइंड कर सकते हैं, नहीं तो हम सीधे एच बाई थ्री पर भी लगा कर फार्मूला फाइंड कर सकते हैं। अब दोस्तों बात रह गया ट्रेपीजियम का, तो चलिए दोस्तों ट्रेपीजियम का भी समझते हैं हम लोग। तो ट्रेपीजियम में दोस्तों जनरली आपको H by three two A plus B और ए प्लस बी पर एक्ट करता है। किस फेस से, तो बॉटम फेस से। जहाँ पर ए क्या है तो ए है आपका स्मॉल पैरेलल साइड है, बी क्या है तो लार्ज पैरेलल साइड है, एच क्या है तो हाइट है। हम लोग क्या बोले तो बॉटम फेस, माने बॉटम फेस से माने नीचे वाला बॉटम फेस, तो नीचे वाला बॉटम फेस से हम गए ऊपर तक, कहाँ तक, तो H by three two A plus B और ए प्लस बी तक गए। और जहाँ पे हमको वहाँ पे आ गया तो वहाँ पे मेरा क्या एक्ट कर रहा है, तो जी एक्ट कर रहा है। और ए जो है ऊपर वाला साइड है, हम स्मॉलर फेस बोल रहे हैं तो स्मॉलर यही वाला है मेरा, और लार्जर मेरा ये वाला है, बी वाला है, और ये मेरा हाइट है। अब रहेगा दोस्तों यूनिफॉर्म रोड। तो यूनिफॉर्म रोड के लिए दोस्तों हम बोलते हैं सी जी कहाँ पे एक्ट करता है, तो एल बाई टू पे एक्ट करता है। आप यूनिफॉर्म रोड का कि, ए, किसी भी एक फेस से, मतलब कि एंड फेस से आप एल बाई टू की डिस्टेंस ले ले, और जहाँ पे वो आएगा वहाँ पे आपको क्या एक्ट करेगा, तो वहाँ पे आपको ई सी जी एक्ट करेगा। चलिए दोस्तों अब तो plane figure के लिए तो हम लोग पढ़ लिए कि कहाँ कहाँ सी जी एक्ट करता है। अब solid figure में आ जाते हैं। तो solid figure में फर्स्ट फिगर है आपका सिलेंडर। तो देखिए दोस्तों सिलेंडर में सी जी कहाँ पे एक्ट करता है, तो बोला है कि एच बाई टू पे आना है बॉटम फेस से। बॉटम फेस से कहाँ पे आना है, तो एच बाई टू पे आना है। तो देखिए मेरा इस सिलेंडर का मेरा ये बॉटम फेस था ये वाला, तो इससे हम एच बाई टू की डिस्टेंस पे आ गए, ठीक है। अब बोल रहा है क्या, तो आर आना है लेफ्ट फेस से, आर मतलब कि अगर ये पूरा गोल रहेगा दोस्तों तो ये भी एक तरह से आ, इसका डायमीटर तो नहीं ले सकते क्योंकि ये डायमीटर तो पूरा हो जाएगा, तो हमको इसे जनरली रेडियस लेना रहता है। तो आर यहाँ पे आपको दिया गया है कि आर लेना है, तो हम यहाँ पर सिंपली are ले लीजिए। यहाँ देख सकते हैं कि मेरा आर लिया हुआ है, तो हम नीचे से एच बाई टू पे आ गए और ऊपर से आर पे आ गए, ठीक है। और जहाँ पे इंटरसेक्ट किया वहीं पे मेरा क्या एक्ट करेगा, तो सी जी एक्ट करेगा। अब दोस्तों बात रह गया स्पेयर। तो स्पेयर में दोस्तों सी जी कहाँ पे ऐड करता है, तो स्पेयर में भी सेम पॉइंट है दोस्तों सर्कल का जैसा ही, इसमें भी सी जी आपका are he distance पर ऐड करेगा। आप सब स्पेयर के किसी भी फेस से ले सकते हैं, आप स्पेयर के किसी भी फेस से आर डिस्टेंस ले लीजिए, मतलब कि आर रेडियस ले लीजिए, जहाँ पे वो रेडियस समाप्त हो वहाँ पे आपको सी जी एक्ट करेगा, बस। तो दोस्तों जनरली आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा होगा कि सर्कल और स्पेयर में आखिर डिफरेंस क्या है। तो जनरली दोस्तों हम बताते हैं कि सर्कल जो आता है वो plane figure के रूप में आता है, कैटेगरी में आता है, और जो स्पेयर रहता है वो solid figure के कैटेगरी में आता है। तो नाम से ही स्पष्ट दोस्तों solid figure मतलब कि ये जो स्पेयर है ये खोखला नहीं रहता सर्कल की जैसा, ये दोस्तों इसमें कुछ सॉलिड रहता है। जैसे कि फुटबॉल, फुटबॉल देखते होंगे दोस्तों कि वो चारों तरफ से सॉलिड रहता है। और सर्कल का एग्जांपल दे दोस्तों को, तो साइकिल का जो टायर होता है दोस्तों वो देखिए तो गोल गोल रहता है लेकिन बीच में होल रहता है। तो एक तरह से वो, वो एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि सर्कल और स्फीयर में डिफरेंस समझने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग पढ़ते हैं हेमी स्फीयर। तो हेमी स्फीयर जैसे हम उसमें सेमी सर्कल पढ़ रहे थे, अब इसमें आ गया तो हेमी स्फीयर पढ़ेंगे। तो बॉटम फेस से कितना लेना है दोस्तों, तो इसमें लेना है हमको थ्री आर बाई एट पर लेना है, मतलब कि थ्री आर बाई एट। और सेमी सर्कल में कितना ले रहे थे दोस्तों बताइए जल्दी, तो उसमें ले रहे थे कितना, तो four R by three pi. और इसमें कितना ले रहे हैं दोस्तों, तो थ्री आर बाई एट। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग थ्री आर बाई एट देखिए यहाँ पे दोस्तों हम ले लिया है बॉटम फेस से, तो ये मेरा सेमी स्फीयर का हो गया, निकल गया। बॉटम फेस से हमको three bar three R by eight पे चल जाना है, और जहाँ पे मेरा वहाँ पे आ जाएगा वहाँ पे मेरा सी जी एक्ट करने लगेगा। अब होता है दोस्तों सेगमेंट ऑफ स्फीयर। तो जनरली दोस्तों सेगमेंट ऑफ स्फीयर का ऐसा ही फिगर बनता है कुछ इस तरह से। और इसका दोस्तों हमको कहाँ से, तो सेंटर ऑफ द स्पेस, मतलब कि सेंटर से हमको ये इतना पहचानना है, three by four into two R minus H के whole square by three R minus H, ऐसे यहाँ पर मतलब इतना डिस्टेंस लेके हमको आना है। और जहाँ पे वो समाप्त होगा वहीं पे मेरा क्या एक्ट करेगा, तो वहीं पे मेरा सी जी एक्ट करने लगेगा। तो ये सब दोस्तों आपको याद रखना पड़ेगा कि हमको सेगमेंट ऑफ स्फीयर में आ, कितना डिस्टेंस लेना है, तो आपको इतना डिस्टेंस लेना है, ये सब आपको याद रखना पड़ेगा। सेमी स्फीयर में कितना डिस्टेंस लेना है, तो आपको थ्री आर बाई एट लेना है। स्फीयर में आपको कितना डिस्टेंस लेना है तो आर लेना है। सिलेंडर में कितना लेना है, तो उस समय आपको याद रखना पड़ेगा दोस्तों बेसिकली। तो जनरली दोस्तों यहाँ पे आर क्या है, तो आर यहाँ पे radius of segment of sphere, और एच क्या है, तो एच मेरा हाइट है। अब रहेगा दोस्तों क्यूब। तो क्यूब के लिए कितना कितना डिस्टेंस लेना है दोस्तों, तो क्यूब के लिए आपको क्यूब के लिए आपको किसी भी फेस से, एनी फेस से आपको एल बाई टू के डिस्टेंस पे आ जाना है। तो जनरली क्यूब रहेगा दोस्तों तो सब साइड इसका बराबर ही रहता है। तो ये भी साइड एल रहेगा, ये भी साइड इसका एल रहेगा, ये भी साइड इसका एल रहेगा। तो किसी भी साइड से आपको एल बाई टू की डिस्टेंस आपको ले लेना है, और जहाँ पे आ जाएगा वहाँ पे आपको सी जी एक्ट करेगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग पढ़ते हैं कि Composite figure क्या होता है। तो देखिए दोस्तों Composite figure जनरली आपको क्या होता है, बेहद ही सिंपल शब्दों में समझिएगा, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, कि अ कंपोजिट शेप और अ Composite figure, मतलब कि कंपोजिट शेप बोलिए या फिर Composite figure बोलिए, is a two dimensional figure made up of basic two dimensional shape. देखिए जो कंपोजिट शेप होता है या फिर Composite figure होता है वो क्या होता है, तो टू डायमेंशनल फिगर होता है, जो कि बेस रहता है, जो कि मेड होता है, जो कि बनता है, किससे बनता है, तो टू डायमेंशनल शेप वाले ट्रायंगल से, मतलब कि टू डायमेंशनल शेप वाले से बनता है, मतलब टू डायमेंशनल जिसका भी शेप है उससे बनता है।
तो जैसे टू डायमेंशनल शेप में कह सकते हो, मैं मान लीजिए दोस्तों ये ट्रायंगल है मेरा, ये ट्रायंगल हो गया, ये रेक्टेंगल हो गया, तो ये रेक्टेंगल हो गया, ट्रायंगल हो गया, तो ये सब क्या है दोस्तों, अगर ये ट्रायंगल है और ये रेक्टेंगल है और इन दोनों को अगर हम मिला के एक नया फिगर बनाए तो जैसे कि मान लीजिए दोस्तों ये है, मान लीजिए ये मेरा रेक्टेंगल था, ये वाला, ये वाला मेरा रेक्टेंगल था और इसके ऊपर हम एक ट्रायंगल बना दिए, मान लीजिए दोस्तों, सॉरी थोड़ा सा अच्छा नहीं बना है लेकिन फिर भी समझने के लिए ठीक है। हाँ देखिए मान लीजिए मेरा रेक्टेंगल था और ये मेरा भी ट्रायंगल बना दिए इन दोनों को मिलाकर, तो इन दोनों को मिलाकर जो हम इन, इन दोनों को मिलाकर जो हम ये वाला बनाए वो क्या आ गया, तो वो मेरा आ गया Composite figure. Composite figure क्या कहते हैं दोस्तों कि जनरली आपको किससे बनता है, तो टू डायमेंशनल वाले फिगर से बनता है। जैसे ट्रायंगल, ट्रायंगल भी मेरा एक टू डायमेंशनल फिगर है और रेक्टेंगल, रेक्टेंगल भी मेरा टू डायमेंशनल फिगर है। तो इन दोनों को अगर मिला के अगर हम एक नया फिगर बनाए तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Composite figure. और वो जो टू डायमेंशनल शेप है वो कौन कौन हो सकता है, तो ट्रायंगल हो सकता है, रेक्टेंगल हो सकता है, सर्कल हो सकता है, सेमी सर्कल हो सकता है, ये सब हो सकता है। तो एक थर्ड डेफिनेशन समझते हैं दोस्तों Composite figure का क्या होता है। तो देखिए the figure which is made up of two and more than two figure is known as composite figure. बताया दोस्तों कि वैसा फिगर जो दो या दो से अधिक फिगर से मिलकर बने उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, तो Composite figure बोलते हैं। और वो दो या दो से अधिक फिगर से मिलते बनता है, वो दो या दो से अधिक फिगर किस डायमेंशन में होना चाहिए, तो टू डायमेंशन फिगर होना चाहिए। तो I hope दोस्तों आप लोगों को Composite figure तो समझ में आ ही गया होगा। तब हम लोग पढ़ते हैं flange क्या होता है। तो वही जो Composite figure है दोस्तों, जो हम Composite figure बनाए उसी Composite figure के हॉरिजॉन्टल फेस को ही हम लोग क्या कहते हैं, तो flange कहते हैं। और ये जो flange होता है ये तो आपको टॉप flange हो सकता है, नहीं तो फिर आपका बॉटम flange हो सकता है। अब web क्या होता है, तो वो जो Composite figure हम बनाए उसका वर्टिकल फेस को हम लोग क्या कहते हैं, तो web कहते हैं। और ये जो web होता है या तो राइट web हो सकता है, नहीं तो लेफ्ट web हो सकता है। जैसा कि एग्जाम्पल से समझिए दोस्तों, जैसा कि मान लीजिए ये मेरा क्या है, ये मेरा एक रेक्टेंगल था दोस्तों, हम ऐसे रेक्टेंगल बनाए थे, ठीक है। और एक मेरा ऐसा, एक मेरा ऐसा रेक्टेंगल था, स्ट्रेट खड़ा वाला रेक्टेंगल था ऐसे, ठीक है दोस्तों। ये भी मेरा एक टू डायमेंशनल फिगर है, ये भी मेरा एक टू डायमेंशनल फिगर है। तो इन दोनों को अगर हम मिला दें तो कैसा मेरा इस तरह सा कुछ फिगर बन जाएगा। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसमें इस तरह से ऐसा बन जाएगा फिगर ना मेरा दोस्तों, इस तरह से मेरा दोस्तों फिगर बन गया। तो हम क्या किए कि इस वाले फिगर को और इस वाले फिगर को हम मिला दिए, यानी कि क्या मेरा ये जो बना फिगर, ये मेरा कौन सा फिगर है, तो Composite figure है मेरा ये वाला, है कि नहीं दोस्तों।
और हम बताएं दोस्तों कि जो वर्टिकल फेस होता है उसको हम क्या कहते हैं, Composite figure के वर्टिकल फेस को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, तो इसको वर्टिकल फेस को web कहते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा गया है web. और हॉरिजॉन्टल फेस को क्या कहते हैं दोस्तों, तो इसको flange कहते हैं। अभी पीछे अभी जस्ट हम लोग बताए दोस्तों, हम जस्ट अभी हम ही बताए कि Composite figure के वर्टिकल फेस को web कहते हैं और हॉरिजॉन्टल फेस को flange कहते हैं। और ये जो हम इसको बीच से काटे, ये बीच से काटे ऐसे, तो ये क्या हो गया, तो ये एक्सिस ऑफ सिमेट्रिक हो गया। और ये जो नीचे वाला है, ये जो नीचे वाला एक्स एक्सिस है, ये क्या है, तो Axis of Reference है। तो देखिए दोस्तों, अगर हमको इस वाले फिगर का, इस वाले फिगर का डेट मीन्स दोस्तों हम थोड़ा सा अपना इरेज कर लेते हैं स्लाइड। हम्म, देखिए दोस्तों, जैसा कि मान लीजिए दोस्तों ये वाले फिगर का, ये वाले फिगर का अगर हमको सीजी निकालना हो तो कोई ना कोई एक एक्सिस से हमको रेफरेंस तो लेना पड़ेगा ना, तभी ना हम सीजी निकाल पाएंगे। तो हम रेफरेंस कौन वाले एक्सिस से लिए, तो हम रेफरेंस दोस्तों इस वाले एक्सिस के लिए, देखिए दोस्तों इस वाले एक्सिस से रेफरेंस लिए। अब बताए दोस्तों कि रेफरेंस लेना काफ़ी नहीं है, आपको एक सिमेट्रिक एक्सिस भी ढूंढना पड़ेगा। तो सिमेट्रिक एक्सिस हम कैसे ढूंढेंगे, तो आपको बस इस वाले फिगर को ऐसे काटना है कि ये दो इक्वल पार्ट में बट जाए, तो उसी को तो क्या कहते थे दोस्तों, तो उसी को हम लोग कहते थे Axis of Symmetry. तो आप ही बताए दोस्तों कि इसको अगर हम बीच से ऐसे काटें, इसको अगर बीच से हम ऐसे काटें तो ये बराबर बराबर भाग में कट जाएगा कि नहीं दोस्तों। तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि हाँ ये तो कट जाएगा। मान लीजिए दोस्तों ये मेरा ऐसा फिगर था और इसको हम ऐसे काट दिए थे, तो ये जितना पार्ट मेरा इधर था उतना पार्ट इधर है, तो इसी में दोस्तों जितना पार्ट मेरा इधर है उतना पार्ट मेरा इधर है, तो ये बराबर बराबर भाग में कट गया। तो इसी जो कटा, ये जो काटने वाला जो एक्सिस था उसी को हम लोग क्या बोल दिए, तो Axis of Symmetry बोल दिए, या फिर इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, तो सिमेट्रिक लाइन भी बोलते हैं। तो एक बात नोट करके ये रखिएगा दोस्तों कि जोन एक्सिस काटता है, या तो फिर वो एक्स एक्सिस भी काट सकता है, मतलब कि ये एक्स एक्सिस भी काट सकता है, नहीं तो फिर वाई एक्सिस भी काट सकता है। अगर आप एक्स एक्सिस के से काटेगा तो वाई एक्सिस को रेफरेंस लेना पड़ेगा, और अगर वाई एक्सिस को काटेगा तो आपको एक्स एक्सिस से रेफरेंस लेना पड़ेगा। और हाँ दोस्तों, एक बात और है कि जिस वाई एक्सिस अगर काटा मेरा, तो जो सी जी है वो मेरा इसी एक्सिस पे एक्ट करेगा, मतलब कि वाई वाले एक्सिस पर ही एक्ट करता है सी जी। अगर ये एक्स एक्सिस काटता तो एक्स एक्सिस पर एक्ट करता। अब आप पूछिएगा दोस्तों कि एक्स एक्सिस क्यों नहीं काटे, तो देखिए दोस्तों अगर हम एक्स एक्सिस से काटेंगे, मान लीजिए हम ऐसे काट दिए, ठीक है, तो जितना पार्ट मेरा इधर है उतना पार्ट मेरा इधर कभी भी नहीं आएगा। आप कितना भी स्ट्रेट लाइन क्यों ना ड्रॉ कर लीजिए, जितना पार्ट इधर है उतना पार्ट आपका इधर कभी नहीं आएगा। आपका हर हमेशा ऊपर वाला जो भाग है, ये वाला भाग, ये हर हमेशा अधिक रहेगा नीचे वाले भाग से। तो ये एक इक्वल पार्ट में नहीं बांट पा रहा है कौन, तो एक्स एक्सिस, इसलिए हम इसको वाई एक्सिस के अनुसार काटेंगे।
तो बस दोस्तों आप लोगों को ये तो समझ में आ ही गया होगा। तो बस अब वैसे ही है दोस्तों। अब इन्वर्स में टी सेक्शन है, ये मेरा एक फिगर था, ये मेरा एक फिगर था, दोनों को मिला दिए तो Composite figure आ गया। तो हम बताए दोस्तों कि जो हॉरिजॉन्टल फेस होता है उसको फ्लैंक कहते हैं और वर्टिकल फेस को web कहते हैं। और इसको हम एक सिमेट्रिक लाइन से काट दिए ऐसे बीच से दम, तो ये मेरा क्या हो गया, तो Axis of Symmetry हो गया। इसमें Axis of Reference ये वाला हो गया। I section में दोस्तों एकदम सेम केस है, टॉप फ्लैंक बॉटम फ्लैंक। और जो हम फ्लैंक बोले थे वो बोले थे कि दो तरह से आप ले सकते हैं, या तो टॉप फ्लैंक ले सकते हैं, नहीं तो आप बॉटम फ्लैंक भी ले सकते हैं। और ये भी एक तरह से हॉरिजॉन्टल फेस है, ये वाला ये वाला। तो हॉरिजॉन्टल फेस को हम क्या कहते थे, फ्लैंक। और हॉरिजॉन्टल फेस तो फ्लैंक तो कहते थे, लेकिन ये जो फ्लैंक है वो किस पोर्शन में है, तो ये टॉप पोर्शन में है, तो इसे हम उसको बोल दिए टॉप फ्लैंक। और ये बॉटम पोर्शन में से हम बोल दिए इसको बॉटम फ्लैंक। अब फिगर तो देखिए दोस्तों, इसमें आपका ये वाला है मेरा पहला पार्ट, ये मेरा है दूसरा पार्ट, ये मेरा तीसरा पार्ट। तो हम बताए दोस्तों कि हॉरिजॉन्टल जो भी रहता है हॉरिजॉन्टल, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो फ्लैंक कहते हैं। तो ये हॉरिजॉन्टल तो है लेकिन किस डायरेक्शन में, तो टॉप में है, तो इसको हम बोल दिए टॉप फ्लैंक। और ये मेरा कहाँ नीचे थे, इसको हम बोल दिए बॉटम फ्लैंक। अब बताइए दोस्तों, अगर हम इसको वाई एक्सिस के अनुसार काटे, जो कि अब तक हम काटते आ रहे थे, तो आप ही बताइए दोस्तों कि ये बराबर बराबर कटेगा? कभी भी कभी भी बराबर बराबर नहीं कटेगा। थोड़ा सा ध्यान से सोचिएगा दोस्तों आप लोग, ये कभी भी बराबर बराबर नहीं काट सकता अगर हम वाई एक्सिस के अनुसार काटे तो। आप अगर वाई एक्सिस के अनुसार काटेगा तो ये माने कि ये पूरा कवर नहीं हो सकता। अच्छा, मतलब इधर वाला पोर्शन देख रहे दोस्तों, ये इतना पोर्शन बचेगा। मान लीजिए अगर हम काटे तो ये मेरा इतना पोर्शन बचेगा, कितना, इतना पोर्शन बचेगा, ठीक है दोस्तों, ये इतना पोर्शन बचेगा। और इधर कितना पोर्शन बचेगा, तो इधर मात्र इतना और इतना। तो ये कभी भी बराबर बराबर नहीं काट रहा दोस्तों। तो इसलिए दोस्तों हम इसको एक्स एक्सिस के अनुसार काटते हैं। तो एक्स एक्सिस के अनुसार काटेंगे तो जितना भाग मेरा इधर है उतना भाग मेरा इधर भी है। तो बेसिकली ये क्या हो गया, तो ये जो एक्स एक्सिस है, अब एक बार ये, ये बनता है Axis of Symmetry. कोई ज़रूरी नहीं है कि आप वाई एक्सिस के अनुसार काटिए, बस आपको यह देखना है कि हम कौन सा एक्सिस से काटे जो वो फिगर को वो बराबर बराबर दो भाग में बांट देवे। आपको अगर एक्स एक्सिस से लगता है कि ये दो भाग में बढ़ जाएगा तो आप एक्स एक्सिस से बांटे, अगर आपको लगता है कि वाई एक्सिस के दो बराबर भाग में बढ़ जाएगा तो आप वाई एक्सिस से काटिए। और अगर दोस्तों हम you x axis से काटे हैं तो मतलब Axis of Symmetry ये हो गया, और इसमें वाई एक्सिस क्या हो जाता है, तो मेरा वाई एक्सिस होता है रेफरेंस एक्सिस। अब दोस्तों जनरली एक ठो और फिगर में आ जाते हैं, एंगल सेक्शन वाले फिगर में। तो जनरली दोस्तों देखिए, इसमें ये मेरा कुछ ही है, ये मेरा वर्टिकल है तो इसको web का दिए, और ये मेरा हॉरिजॉन्टल से फ्लैंक का दिए। अब इसमें आप थोड़ा ध्यान से देखिए दोस्तों कि इसमें हम कोई भी एक्सिस ले, चाहे हम वाई एक्सिस ले चाहे हम एक्स एक्सिस ले, ये बराबर भाग में नहीं कट सकता है। तो ऐसे फिगर के लिए आपको अगर CG act निकालना रहे तो आप सिंपली यही कहिएगा कि इस फिगर में CG निकल ही नहीं सकता है।
क्या कहना है दोस्तों आपको? तो इस वाले फिगर में CG नहीं निकलता है। तो जनरली आपको दोस्तों एग्जाम में इस तरह का प्रश्न आपको नहीं आएगा, आपको प्रश्न प्रीवियस वाले जो फिगर दिखाए उसी में प्रश्न देगा और बोलेगा कि इस फिगर का CG फाइंड करना है। तो दोस्तों उस सब हम जो आगे वाला जो भी लेक्चर है उसमें हम लोग उस फिगर का CG फाइंड करने के लिए सीखेंगे। जो हम टी सेक्शन बताया उसमें उसमें CG कहाँ पे ऐड करता है, जो हम इन्वर्स टी सेक्शन बताया इस फिगर में CG कहाँ पे ऐड करेगा, जो हम आई सेक्शन बताया उसमें CG कहाँ पे ऐड करेगा, फिर हम एक ऐसा वाला बताए, ऐसा वाला, इसमें CG कहाँ पे ऐड करेगा। तो ये सब के बारे में CG निकालेंगे। लेकिन जनरली दोस्तों आपको अगर ऐसा फिगर है ऐसा, तो दोस्तों इसमें आपको क्या बोलना है, तो इसमें सिंपली आपको यही बोलना है कि इसमें CG आपको एक्ट ही नहीं करेगा, क्योंकि यह इसमें कोई भी साइमेट्रिक एक्सिस है ही नहीं, ठीक है ना दोस्तों, इसमें कोई भी साइमेट्रिक एक्सिस नहीं है। और आपको CG निकालने के लिए साइमेट्रिक एक्सिस का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसमें आपका साइमेट्रिक एक्सिस है ही नहीं, तो इसका CG निकलेगा ही नहीं। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Composite figure क्या होता है, web क्या होता है, flange क्या होता है, CG कैसे निकलता है। तो दोस्तों बस फिलहाल के इस वाले वीडियो में यहीं तक, फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वाले वीडियो में। अगर वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो शेयर करना ना भूले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए देखते रहिए इस वीडियो सीरीज को। धन्यवाद।